UTTRAKHAND में महिलाओं की दृष्टि से अगर समझने की कोशिश करें तो जल्द ही महिला मंत्री के द्वारा UTTRAKHAND में उन लोगों के लिए काम किया जाने वाला है जिनके साथ ACIDATTACK जैसे कई मामले सामने आए हैं। इसी को लेकर ज़्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है CABINETMINISTER रेखा आर्य जी। देखा जाए महिलाओं का विकास बेहद ज़रूरी है, कहते हैं महिला पढ़ेगी तो चार लोगों को शिक्षित करेगी। ऐसे में अगर आपसे सवाल पूछूं, क्योंकि आप महिला कल्याण मंत्री भी है, किस तरीके से एसिड अटैक वुमेन्स को लेकर और खासकर जो महिलाएं अनपढ़ है उन तक शिक्षा पहुंचाने को लेकर आप काम करने वाली हैं?
देखिए, महिलाएं यदि UTTRAKHAND के परिवेश में हम देखते हैं तो बहुत ज़्यादा महिलाएं कर्मठ हैं, संघर्षशील हैं, मेहनती हैं और किसी न किसी रूप में अपने आप को आर्थिक रूप से स्वावलंबी बनाने में निरंतर प्रयासरत हैं और वो हैं भी। आ, मैं बात करती हूँ ऐसी महिलाएं जो कि किसी न किसी घटनाक्रम के शिकार हुई हैं, चाहे वो ACIDATTACK के रूप में वो शिकार हुई हों अथवा ऐसी महिलाएं जो प्रकृति ने किसी तरीके से जो भी रहा होगा वो अस्वस्थ पैदा हुई अथवा वो हैंडीकैप्ड पैदा हुई, तो ऐसी महिलाओं को अपने परिवार पे किसी भी तरीके से वो बोझ ना रहने पाए अथवा परिवार उनको बोझ के रूप में न ले, तो उन महिलाओं को किस प्रकार से मैं स्वावलंबी बना सकती हूँ अथवा किस प्रकार से आर्थिक रूप से सक्षम बना सकती हूँ। तो इन महिलाओं की आर्थिक स्थिति की दूसरे के ऊपर निर्भरता को समाप्त करते हुए स्वयं के ऊपर पैर के ऊपर खड़े होने की ताकत देने के लिए मैं प्रयासरत हूँ कि उनको किसी न किसी प्रकार से आर्थिक प्रोत्साहन, किसी न किसी प्रकार से पेंशन या किसी न किसी प्रकार से उनको हम आर्थिक बल हम दे सके, तो उस दिशा में प्रपोजल तैयार हो रहा है।
आप UTTRAKHAND से हैं, मंत्री हैं, आपसे ये सवाल ज़रूर बनता है कि UTTRAKHAND के परिप्रेक्ष्य में अगर समझे तो अर्थव्यवस्था के तौर पर UTTRAKHAND अभी कहीं ना कहीं मंदी की मार झेल रहा है। राजस्व का एक बड़ा घाटा देखने के लिए मिल रहा है, जीएसटी का असर लगभग आने वाले दस सालों तक रहने वाला है, नोटबंदी का असर देखने के लिए मिला है। ऐसे में उसकी पूर्ति कैसे की जाएगी? क्या कोई नए योजनाएं या फिर किसी तरीके से फंड अरेंज करने की कोशिश है?
देखिए, मुझे लगता है कि जो अर्थव्यवस्था का मामला है UTTRAKHAND के संदर्भ में, आ, मैं कहना चाहूँगी कि आज भी लगातार जो UTTRAKHAND के जो स्रोत हैं वो स्रोतों से, चाहे वो राजस्व का स्रोत आबकारी हो या राजस्व का स्रोत चाहे वो पर्यटन हो, राजस्व का क्षेत्र चाहे वो खनन हो, तो निरंतर राजस्व अपनी ओर से प्रदेश को मिल रहा है। और रही बात जीएसटी की, तो जीएसटी में जब केंद्र सरकार के साथ में UTTRAKHAND के साथ में बराबर जो है किस प्रकार से टैक्स का डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो तय किया जा चुका है, अथवा कोई घाटा है तो केंद्र सरकार उसकी पूर्ति करेगी। तो मुझे लगता है कि UTTRAKHAND में ऐसा कोई आ, मैं नहीं देखती हूँ कि मंदी के दौर से बहुत लोग बेरोजगार हुए, बल्कि मैं कहूँगी कि सरकार के प्रयासों से बहुत लोग स्वावलंबी बने हैं, स्वरोजगार की ओर गए हैं। हाँ, सरकारी नौकरियों में कुछ कमी आई है, लेकिन अब सरकार जितने भी रिक्त पद है उनको विज्ञप्ति निकाल के जो है नौकरी देने का काम जो है वो कर रही है।
शुक्रिया मैम R9tv से बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ रेखा आर्य, जिनका साफ तौर पर कहना है कि मंदी के असर को अगर समझने की कोशिश की जाए तो UTTRAKHAND में फिलहाल जीडीपी की स्थिति बेशक डामाडोल नजर आ रही है, लेकिन सरकार पूरी तरीके से कोशिश कर रही है कि इस डामाडोल स्थिति को और बेहतर बनाने की कोशिश की जाए। कैमरा पर्सन अमित के साथ मैं भावना, R9tv DELHI.